मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
वेलकम दोस्तों, एच टी एम के एकेडमी यानी कि हेल्थ टिप्स मेडिकल नॉलेज में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। डियर स्टूडेंट, और आज जो अपन पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं साइकोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे यूपीपीएससी हो, चाहे सीएचओ के एग्जाम हो, चाहे एम्स के एग्जाम हो, सब एग्जाम में साइकोलॉजी के एक या दो से अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देख लेते हैं अपन कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल के नीचे आपको एक रेड बटन दिखाई दे रखा होगा, वहां पर जाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। इसके साथ साथ में आप अगर आप चाहते हैं हमारी एप्लीकेशन एच टी एम के अकेडमी को डाउनलोड करना, तो यहां से आप अच्छी तैयारी करने के लिए आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। इसी के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक पर आप क्लिक कर कर गूगल प्ले स्टोर से एच टी एम के अकेडमी की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर आप फ्री में टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। इसके साथ साथ में आप टेस्ट सीरीज को बाय भी कर सकते हैं और वहां पर कुछ जो है यानी कि कुछ ऐसे टेस्ट भी हैं जो बिल्कुल एकदम फ्री है, आप उनको कभी भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलते हैं अपन देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइकोलॉजी के, जो कि एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। चलते हैं अपन देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पर क्वेश्चन में पूछा है, सबसे पहला इंपॉर्टेंट बात करते हैं अपन यहां पर। यहां पर क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है sub system of personality which play important role to satisfy our biological needs, thoughts right way and show the right way to behave। यानी कि ऐसा कौन सा सब सिस्टम है यानी कि पर्सनालिटी का जो ये ये करवाता है कि राइट वे है और राइट बिहेव को, इसको कौन इंडिकेट करता है, ऐसा कौन सा है, ठीक है, सब सिस्टम है पर्सनालिटी का। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, यहां पर बता दीजिए आप सही आंसर क्या है। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, यहां पर सही आंसर है वो है ईगो। देखो बात कर रहे हैं अपन यहां पर राइट वे, यानी कि राइट वे का जब आपका यहां पर मैं आपको बता देता हूं, जब आपके ऑप्शन में अगर यहां पर आ जाता है कि यहां पर अगर यहां आ रहा है आपके ऑप्शन में राइट वे, ठीक है, अपन क्वेश्चन में क्या पढ़ा, sub system of personality which play important role satisfy our biological needs, thought thought, ठीक है, राइट वे, ठीक है, राइट वे, राइट वे के दौरान। अब मैं आपको यहां पर बताता हूं, देखो पर्सनालिटी में ये जो राइट, अगर आपका यहां पर आ गया राइट, राइट वे, तो जब राइट वे आपको ऑप्शन में दिखाई दे, राइट वे दिखाई दे, राइट वे जब आपको ऑप्शन में दिखाई दे तो वो करता है, कौन करता है, वो ईगो। तीन चीजें होती है, कौन होती है, इड, ठीक है, इड, ठीक है, इड, ईगो, ईगो और एक होता है सुपर ईगो। सुपर ईगो समझ में आ गया? Super ego, id, ego, super ego, तीन चीजें होती है। इद, इद किसे कहते हैं? जैसे कि मान लो ये, ये मान लो ये कौन है, ये छोटू लाल है, समझ में आ गया, ये छोटू लाल है। और ये चाहता है, मैं आपको एग्जाम के तहत समझाऊंगा कि ये चाहता है कि मैं अभी जाकर इस आम को तोड़ लूं, ठीक है। यहाँ पर जो आम है, यानी कि मैं, मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूं। जैसे ये यहाँ पर एक मैंगो लगा हुआ है, एक बागान में एक मैंगो लगा हुआ है और ये चाहता है कि मैं इस आम को तोड़ लूं, ठीक है, समझ में आ गया। ये चाहता है कि मैं इसको क्या लग रही है, इसको लग रही है, इसकी डिजायर है, क्या इसकी डिजायर है, डिजायर है कि इस आम को मैं तोड़ लूं। लेकिन इस आम को तोड़ने के लिए क्या है, ये तो इसकी डिजायर होगी, जो डिजायर होती है इसे कहते हैं अपन इद। क्या कहते हैं इसे? इद कहते हैं। लेकिन ये क्या कहेगा, ईगो क्या कहेगा, अभी मत तोड़ो, ठीक है, अभी मत तोड़ो, ठीक है, अभी मत तोड़ो या थोड़ी देर बाद जो भी ये डिसीजन करेगा क्या कहेगा, अभी मत तोड़ो, ये सही टाइम नहीं है तोड़ने का, ठीक है, समझ में आ गया। यानी कि ये किसी और के बागान में लग, मैं एक एग्जांपल के तौर पर बताऊं, जैसे सपोज करो कि आपके पास में एक अमरूद का बगीचा है, ठीक है, और आपको भूख लगी अमरूद खाने की, और आपने क्या किया, आपकी डिजायर है कि मैं अमरूद तोड़ लूं और आप चाह रहे हैं कि मैं अमरूद तोड़ लूं, लेकिन आपके अंदर मन में से एक आवाज उठ रही है कि नहीं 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 अभी नहीं तोड़ना यार, अभी नहीं तोड़े यार, अभी यार कोई देख लेगा, अभी नहीं तोड़े, ठीक है। आपकी ये जो आवाज अंदर से हो रही है कि सही समय नहीं है तोड़ने का, ये कौन कहता है, ये आपका ईगो कहता है। और अगर आपने, और सुपर ईगो किसे कहते हैं, सुपर ईगो ये कहेगा कि अगर मैंने तोड़ लिया, कहीं मेरी पकड़ के मेरी पिटाई होगी तो समाज मेरे लिए क्या कहेगा, यानी कि कहने का मतलब ये समाज के ऊपर, यानी कि एक तरह से सोशल, सोशल के ऊपर डिपेंड करता है कौन, सुपर ईगो। कि मैंने अभी मान लो आपने सपोज करो आपने तोड़ लिया अमरूद और आप पकड़ा गए और आपकी पिटाई हो गई, तो ये आपके अंदर की जो सोच होती है वो होता है सुपर ईगो। सबसे पहली इद, इद किसे कहते हैं समझ में आ गया, यानी कि आपको डिजायर, जो आपकी इच्छा है उसे कहते हैं इद। और ईगो क्या कहता है, ईगो कहता है ये सही समय नहीं है, यानी कि एक तरह से इद और सुपर ईगो के बीच में सामंजस्य बनाने का काम करता है कौन, ईगो। तो यहां पर अपना जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा, देखो यहाँ पे सेटिस्फाई, देखो यहाँ पे क्वेश्चन में यही पूछ रहा है राइट वे, यानी कि राइट वे सही है या नहीं है, तो ये कौन डिसाइड करता है, ये कर, ये डिसाइड करता है, वो करता है ईगो। समझ में आ गया, यहां पर आपका कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, समझ में आ गया आपको, ठीक है। चलो चलते हैं अपन। एक और चीज मैं आपको बता देता हूं, जो ईगो है ये रियलिटी प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है, रियलिटी, ठीक है, समझ में आ गया, ये वास्तविकता के ऊपर काम करता है।
ठीक है, वास्तविकता के ऊपर। वास्तविकता का मतलब जानते हो ना, रियल में, रियल वाली चीज के ऊपर काम करता है। इद क्या है? इद तो सिर्फ मन, मेरा मन हो गया कि यार मेरा मन हो गया है कि मेरे को तो अब मेले में जाना है, मेरा मन हो गया कि यार मेरे को तो मेले में जाना है, कोटा के दशहरे मेले में जाना है। लेकिन ईगो क्या कहेगा, भैया अभी मत जाओ, अभी सही समय नहीं है जाने का, वहां हो सकता है हंगामा हो सकता है, मतलब अंदर से, अंदर से जो आवाज निकलेगी उसे कहेंगे ईगो। और सुपर ईगो, अगर मैं चला गया और वहां कुछ मेरे साथ हो गया तो लोग क्या कहेंगे कि भीड़ लगी हुई थी उसमें क्यों गया मूर्ख, समझ में आया? यानी कि कहने का मतलब वो अंदर से आवाज निकलती है उसे कहते हैं अपन सुपर ईगो। समझ में आ गया ये चीज? चलो ठीक है, तो यहां पर हो गया अपना ईगो। बात कर लेते हैं नेक्स्ट ये question, which part of the brain play important role in maintaining the state of homeostasis. Homeostasis का मतलब एक तरह से सामंजस्य स्थापित करना। तो कौन सा पार्ट है ब्रेन का जो सामंजस्य, सामंजस्य स्थापित करता है? सामंजस्य मतलब एनवायरमेंट के अनुसार अपन को एडजस्ट करना, ठीक है, समझ में आ गया? एनवायरमेंट के अनुसार अपन को एडजस्ट करना। मान लो मैं हूं, ये मैं हूं, ठीक है, ये मैं हूं, ये मेरी है, ये मैं हूं और ये मैं हूं, और मैं क्या कहां चला गया, मैं चला गया मान लो रेगिस्तान, रेगिस्तान यानी जैसलमेर, जैसलमेर, ठीक है, जैसलमेर चला गया। तो वहां के वातावरण में थोड़े दिन रहूंगा तो मेरा जो है ना, मैं क्या है वहां पे थोड़े दिन रहूंगा मैं, फिर मैं क्या है वहां पर एडजस्ट हो जाऊंगा। तो ये जो हार्मोनल और ये सारा सेटिस्फेक्शन है ये कौन करवाता है, यानी कि ये मतलब एक तरह से एडजस्टमेंट होम्योस्टेसिस कौन करवाता है, वो करवाता है हाइपोथैलेमस, ठीक है, समझ में आ गया? वो करवाता, कौन करवाता है, हाइपोथैलेमस, समझ में आ गया? नेक्स्ट चलते हैं अपन, यहां पर चलते हैं अपन। When a person get stress, एक पर्सन है जो स्ट्रेस, उसको स्ट्रेस मिलता है कहां से, ऑफिस से। After reaching the home beat his wife and children to release tension. भैया ऑफिस में उसके बॉस ने उसको फटकार लगा दी, जैसे मान लो मेरे जूनियर मेरे नीचे काम करने आया और मैंने वहां पर उनको फटकार लगा दी, अरे ये टाइम है तेरा काम करने का, ऐसे काम नहीं करना, वो ऐसे काम नहीं करना। और मेरा जूनियर जब घर पे गया और उसकी वाइफ को उसने पीट दिया और उसके बच्चों के ऊपर वो उसने डांट लगाई, किस लिए, स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए। He is using the following defence mechanism, वो किस प्रकार की डिफेंस मैकेनिज्म यूज कर रहा है, तो इसे क्या कहेंगे अपन, यहां पर सही आंसर क्या होगा, यहां पे सही आंसर क्या है, यहां पे सही आंसर है वो है डिस्प्लेसमेंट। उसे क्या कहेंगे अपन, डिस्प्लेसमेंट। सपोज करो ये मैं हूं, ये मैं हूं और मैंने इस स्टाफ को, इस स्टाफ को मैंने डांट लगा दी, ये जो स्टाफ था इसको मैंने क्या किया, डांट लगा दी, भैया तू ड्यूटी पे क्यों नहीं आया, इसको डांट लगा दी। तो ये कहाँ गया, ये घर गया, घर गया, ठीक है, घर गया, ये घर पे गया, और इसकी जो वाइफ थी, ठीक है, वाइफ थी, वाइफ थी उसके और इसके जो बच्चे थे, ठीक है, जो बच्चे थे, ठीक है, उनको इसने क्या किया, यहाँ पर इनसे क्या किया, इनको डांटा, समझ में आ गया, इनको बीट किया, ठीक है। तो मेरा यहाँ का जो गुस्सा था इसने कहाँ कर दिया, इसके ऊपर डिस्प्लेस कर दिया, डिस्प्लेस्ड कर दिया, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट मेंट कर दिया, समझ में आ गया। यानी कि मैंने डांटा, वो घर पे जाकर बच्चों से जा लड़ा, ठीक है, यानी कि वो टेंशन को रिलीव करने के लिए उसे कहते हैं अपन डिस्प्लेसमेंट। ये गलत नहीं होना चाहिए आपके क्वेश्चन। रैशनलाइजेशन, बहाने बनाना, रैशनलाइजेशन का मतलब बहाने बनाना। मैंने जैसे बोला बच्चों आज अपन ऑनलाइन पढ़ेंगे, आप क्या कहोगे, सर मेरे तो इंटरनेट का पैक नहीं है, मेरे इंटरनेट, जबकि आपके पास इंटरनेट है, लेकिन आप कहोगे कि सर मेरे पास इंटरनेट नहीं है, मेरे यहाँ तो इंटरनेट नहीं चलता, यानी कि आप बहाने बना रहे हो, आपको पढ़ना ही नहीं है, तो वो उसे कहते हैं अपन रैशनलाइजेशन। आप बुरा मत मान जाना, मैं एक तरह से एग्जांपल बता रहा हूं, मतलब उसे रैशनलाइजेशन। जैसे मान लो मैंने कहा कि यार किसी की शादी में आप जाते हो ना, मान लो किसी की शादी में, तो आपसे आपको नाचना नहीं आता है और वो आपको जबरदस्ती वहां धकेल के वहां लग देता है, ठीक है, और वहां रख देता है, और आप कहते हो मैं तो इतना अच्छा नाचता, इतना भंगड़े वाले पे इतना डांस करता, लेकिन आपका यार स्टेज है ना, स्टेज सही नहीं है, ये स्टेज में क्या है कि यार पैरों में चोट लगने की संभावना है, तो ये क्या है, ये रैशनलाइजेशन है। समझ में आ गया आप लोगों को, इसे कहते हैं अपन रैशनलाइजेशन। और प्रोजेक्शन किसे कहते हैं अपन, प्रोजेक्शन भाई साहब खुद के अंदर जो विचार आते हैं ना, वो क्या करते हैं, खुद के अंदर विचार आते हैं, उन विचारों के लिए दूसरों को जिम्मेदार ठहरा देना, समझ में आ गया, उनके उनको लिए दूसरे को जिम्मेदार ठहरा देना। या फिर एक एग्जांपल मैं बता देता हूं आप, एक एग्जांपल मैं प्रोजेक्शन का बता देता हूं मैं आपको। बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे, मतलब यहां पर ये तो एक गाना है, लेकिन मैं इसका विपरीत बताता हूं। बचपन का प्यार मेरा भूल गई यारा रे, बचपन का प्यार मेरा भूल गई यारा रे। कहने का मतलब यहां पर वो क्या कह रहा है, मेरा बचपन का प्यार है वो भूल गई, लेकिन इस स्थिति में क्या होता है, वो खुद ही भूल जाता है। मान लो सपोज करो, मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, जैसे मान लो ये, ये है, ये एक लवर है, ये प्यार करने वाला है, किससे, इससे, ठीक है, इससे प्यार करता है, लेकिन भाई साहब इनका क्या है, इनका क्या है, इनका ये, ये आदमी, इनका जॉब लग गया, क्या लग गया, इनका जॉब लग गया, और ये खुद ही इसको भूल गया। ये जो गर्ल है इसको क्या है, ये खुद ही भूल गया, इसको खुद भूल गया, ये कौन, ये इसको भूल गया। और बाद में जब इससे पूछते हैं तो इससे पूछते हैं तो इससे पूछते हैं ना इससे, तो ये क्या कहता है, बचपन का प्यार मेरा भूल गई यारा रे, यानी कि वो मेरा प्यार भूल गई और खुद ही भूल गया, समझ में आ गया, लेकिन दूसरों को क्या कर रहा है, वो ब्लेम कर रहा है, ठीक है। या फिर इसका एक और एग्जांपल मैं आपको बता देता हूं। एक पुरुष है ना, एक पुरुष क्या है, खुद को ही अपन को लगता है कि यार कहीं ना कहीं मेरे में मर्दानगी है कि नहीं है, मतलब मेरे में कहीं ना कहीं पुरुषता है कि नहीं है। वो कहता है कि मेरे को उस खुद को ही लगता है कि यार मैं कहीं ना कहीं पुरुष हूं कि नहीं है मेरे को। लेकिन जब दूसरे कोई लोग, ठीक है, जब दूसरे कोई लोग क्या करते हैं, दूसरे लोग कुछ ऐसे मतलब महिलाओं की तरह करते हैं, काम करते हैं, तो उसका मजाक उड़ाता है। कहने का मतलब ये एक तरह से मतलब कहें, कहें तो अपन यानी कि दूसरों का मतलब जो दूसरों के ऊपर एक तरह से प्रोजेक्शन करना, ठीक है, दूसरों के ऊपर प्रोजेक्शन करना उसे कहते हैं अपन प्रोजेक्शन। समझ में आ गया। इसमें दो तीन टाइप है ये, इसलिए आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल में क्या है थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा एग्जाम्पल में कि यार यहाँ अलग बताया, यहाँ ये दोनों एक ही है एक तरह से, इसमें दो तीन टाइप्स है ये, इसके सब टाइप है प्रोजेक्शन के, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है, है ना। यानी कि कहने का मतलब खुद की जो, यानी कि खुद की जो अंदर की जो इमोशंस होती है वो दूसरों के ऊपर ब्लेमिंग करना, उसे कहते हैं अपन क्या कहते हैं, उसे अपन प्रोजेक्शन कहते हैं। तो आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा, जब थोड़ा सा ज्यादा लंबा हो गया ये, तो यहाँ पर हो गया डिस्प्लेसमेंट। इसके बाद बात कर लेते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। रिग्रेशन मींस, वर्ड से ही पता लग रहा होगा, रिग्रेशन पीछे जाना, पीछे जाना, समझ में आ गया रिग्रेशन। जैसे मान लो कई बार आपने देखा होगा ना, कई बार क्या होता है कि बच्चों जैसी हरकत करने लगते हैं। जैसे मान लो ये क्या होता है, कई बार क्या है बच्चों जैसी हरकत करने लगते हैं। जैसे मान लो क्या होता है कि ये क्या है बच्चों जैसी यानी कि चाइल्ड जैसी हरकत करने लगता है, उसे कहते हैं अपन, जो बच्चे होते हैं ना बच्चों जैसी हरकत करने लगते हैं, उसे क्या कहते हैं अपन, जो बच्चों जैसी हरकत करने लगते हैं उसे कहते हैं अपन रिग्रेशन, यानी कि रिवर्ट टू चाइल्डिश बिहेवियर। जैसे मान लो मैं बड़ा सा, कई बार आपने देखा होगा चौदह पंद्रह साल की लड़कियां होती है या फिर फीमेल होती है, फीमेल नाराज मत हो जाना, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। चौदह पंद्रह साल की लड़की होती है, जब उनको मम्मी पापा कहते हैं कि नहीं बाजार में नहीं ले चलेंगे तुम्हें, तो वो क्या करने लगती है, बिल्कुल ए, पापा मैं तो चलूंगी, ए, मतलब एक तरह से बच्चों की तरह बिहेव करना, उसे कहते हैं अपन क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं रिग्रेशन। समझ में आ गया, कंफ्यूजन नहीं होगा ना आपको। फीमेल अब बुरा मत मान जाना, जो गर्ल्स है ना वो बुरा मत मान जाना जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसके बारे में। तो आ, कहने का मतलब ये है कि जैसे कुछ तो रिग्रेशन समझ में आ गया आपको, करती है ना कहीं नहीं पापा मैं तो चलूंगी, बच्चों जैसी हरकतें, जो बच्चों जैसी भले एज उनकी है ना ज्यादा हो, तो उसे कहते हैं अपन रिग्रेशन। बात कर लेते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की।
In which defence mechanism we make excuse giving a different from the real one of what we are doing, ठीक है, यानी कि उससे क्या कहते हैं आप, जैसे मान लो कि आप जब हम रियल के अलावा जो यानी कि कौन सी ऐसी डिफेंस मैकेनिज्म है जिसमें हम एक्सक्यूज बनाते हैं और जो रियल चीज है उससे डिफरेंट कहते हैं, मतलब वो कौन सा है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आप बता दीजिए। यहाँ पर देखो मैंने अभी बताया आपको, उसे कहते हैं अपन क्या कहते हैं उसे अपन रेशनलाइजेशन। समझ में आ गया, उसे क्या कहते हैं अपन रेशनलाइजेशन, डिफरेंट एक्सक्यूज देते हैं। मैंने बोला ना आपको एग्जांपल, जैसे मैं आ, किसी मेरे दोस्त की शादी में गया और वहां जाके मैं क्या क्या एग्जांपल दे रहा हूं, अरे मैं तो ऐसा नाचता यार, पर क्या है कि तुम्हारा स्टेज ही खराब है, मैं तो ऐसा डांस करता है कि स्टेज मतलब क्या है कि इतना डांस करता है कि मैं मजा आना देता, लेकिन पर क्या है तुम्हारा स्टेज ही खराब है। तो ये है रेशनलाइजेशन। या फिर आप जैसे मान लो लोमड़ी वाला एग्जांपल याद रख लो, लोमड़ी, लोमड़ी वाली कहानी तो सबने सुनी होगी ना। लोमड़ी क्या है, अंगूर खाने के लिए गई, बार बार देखा, बार बार उचकी, जब उसके अंगूर हाथ में नहीं आया तो अंगूर ही खट्टे हैं यार, ऐसे अंगूर कौन खाएगा, साले अंगूर ही खट्टे, जबकि वो मीठे, क्या एक्सक्यूज देते हैं। तो वो चीजें हैं रेशनलाइजेशन। समझ में आ गया, वो चीजें क्या है रेशनलाइजेशन। कंफ्यूजन दूर हो जाना चाहिए आपका। बात कर लेते हैं next, in which defence mechanism, यानी कौन सी डिफेंस मैकेनिज्म है, a person channelize his strong socially acceptable drive, ठीक है, जो सोशली एक्सेप्टेबल जो ड्राइव है और अर्ग है, into form the socially acceptable, ठीक है, जो सोशली अनएक्सेप्टेबल सॉरी जो सोशली अनएक्सेप्टेबल जो ड्राइव्स होती है उसको सोशली एक्सेप्टेबल ड्राइव में फॉर्म करते हैं, वो डिफेंस मैकेनिज्म कौन सी है। तो यहां पर वो कौन सी डिफेंस मैकेनिज्म है, यहां पर उसे क्या कहेंगे अपन, बताओ उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे अपन सब्लिमेशन। उसे क्या कहेंगे अपन, उसे कहेंगे अपन सब्लिमेशन, ठीक है। सही आंसर क्या है अपना यहाँ पर, सब्लिमेशन है, ठीक है। समझ में आ गया, समझ में आ गया ना सब्लिमेशन। देखो यहां पर देखो, जैसे मान लो मैं क्या है, मान लो आपको एग्जांपल, या मैं बच्चों से बहुत ज्यादा प्यार, मतलब मैं क्या है किसी से लव करता हूँ, किसी से प्यार करता हूँ, किसी से लव करता हूँ, लेकिन उस लव में मैं क्या है फेल हो गया हूँ, ठीक है। आ, तो फेल हो गया हूँ तो मैं क्या करूँगा, सोशल में जाकर क्या है या तो कविताएं लिखने लग जाऊंगा उसकी, मेरी एक ऐसी महबूबा थी, मेरा ये था, या कविताएं लिखने लग जाऊंगा, एक तरह से मैं पोइट्री बन जाऊं, मतलब पोइम यानी कवि बन जाऊंगा। तो ये सब चीजें क्या होती है, इसे कहते हैं अपन सब्लिमेशन। क्या कहते हैं इसे अपन, सब्लिमेशन। समझ में आ गया।
नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। A person who has aggressive feeling may not be able to express these in society but can become a boxer. This is example of. आप तो मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं जहां पर सोसाइटी आ गया, समझ लो आपको पकड़ने के लिए मैं एक ट्रिक बता देता हूं, ट्रिक है ये ट्रिक, जहां पर इसमें आपको सोसाइटी दिख रहा है, सोसाइटी दिख रहा है तो मैक्सिमम उसका आंसर क्या होगा, उसका आंसर सब्लिमेशन होगा। ध्यान रख लेना, सब्लिमेशन, समझ में आ गया। उसका जो मैक्सिमम यानी कि 80% उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, उसका होगा सब्लिमेशन। एक ट्रिक है ये, ठीक है। लेकिन यहां पर मैं क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए तरीका बता रहा हूं। A person has aggressive feeling, एक व्यक्ति जिसके अंदर बहुत ज्यादा एग्रेसिव फीलिंग है, not be able to express these in society, लेकिन वो सोसाइटी में एक्सप्रेस नहीं कर सकता है, but can become a boxer, लेकिन वो बॉक्सर बनना चाहता है। This is example of an, कहने का मतलब ये एग्जाम्पल किस चीज का है, ठीक है। तो इसे कहते हैं अपन, यानी कि मैं हूं और मेरे को बहुत बड़ा करोड़पति बनना है, लेकिन मैं सोसाइटी में क्या है इसे एक्सप्रेस नहीं करना चाहता हूं, तो ये भी, ये भी एग्जाम्पल है, वो है सब्लिमेशन, यानी कि एग्रेसिवनेस होती है इसमें, इसमें क्या होती है, एग्रेसिवनेस होती है, ठीक है, और वो उसको करना चाहता है, उसे कहते हैं अपन एग्रेसिवनेस होती है, उसे कहते हैं अपन सब्लिमेशन। तो ये भी एग्जाम्पल है किसका, सब्लिमेशन का है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, in which defence mechanism an emotional conflict expressed by physical illness और physical symptoms without any organic cause. कहने का मतलब यहां पर है कि जो अंदर की जो फीलिंग्स है, जो इमोशन की जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो फिजिकल सिम्टम्स में आपको दिखाई देने लगेंगे और अंदर से कोई मतलब उसको कोई भी बीमारी नहीं है, ऑर्गेनिक यानी कि कोई भी बीमारी उसको नहीं है, कोई ऑर्गेनिक कॉज नहीं है, तो उसे क्या कहेंगे, यहां पर क्या कहेंगे, उस डिफेंस मैकेनिज्म को क्या कहेंगे, उसे यहां पर क्या कहेंगे अपन, उसे कहेंगे अपन यहां पर कन्वर्जन, ठीक है। आपने देखा होगा, देखा होगा आपने, मैं एक एग्जांपल बताता हूं। अगर मान लो दो ये लोग हैं, ठीक है, ये है और ये है, ये गर्लफ्रेंड है, ये इसकी गर्लफ्रेंड है और ये इसका बॉयफ्रेंड है, समझ में आ गया, ये इस, ये तो बॉयफ्रेंड है और ये इसकी गर्लफ्रेंड है। अब इससे और इसके बीच में कुछ बहस हो गई, इसके और इसके बीच में क्या हो गया, कुछ बहस हो गई, यानी कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, बॉयफ्रेंड के बीच में थोड़ा सा झगड़ा हो गया। जब झगड़ा हो गया तो ये जो गर्लफ्रेंड है, जो इसकी जो फीमेल होती है, मोस्टली ये फीमेल के अंदर होता है, ठीक है, फीमेल क्या होती है, मतलब एक तरह से ऐसा रिएक्शन करने लगेगी कि उसको कोई ना कोई बीमारी होगी, दिल का दौरा पड़ गया, ठीक है। यानी कि वो क्यों हो रहा है, क्योंकि इसने इसको क्या किया, इनका झगड़ा हुआ, इसके अंदर कुछ स्ट्रेस आया, स्ट्रेस आया और उसके अंदर क्या हुआ, कॉन्फ्लिक्ट आने लगे, और कॉन्फ्लिक्ट आने के बाद में वो किसमें आने लगे, कन्वर्जन, फिजिकल सिम्टम्स में वो दिखाई देने लगे। कहने का मतलब ऐसे करेगी जिस दिल का चेस्ट में पेन हो रहा है, मेरे तो बहुत पेन हो रहा है, तो ताकि वो क्या होता है, इसे कहते हैं अपन कन्वर्जन। उसको कोई ऐसी बीमारी नहीं है, लेकिन वो क्या है, सिम्टम्स दिखाती है, उसे कहते हैं अपन कन्वर्जन। कई बार आपने देखा होगा कि जो अपन कन्वर्जन मोस्टली ये एक तरह से फीमेल्स के अंदर सबसे ज्यादा होता है। जो कन्वर्जन जो होता है ना डिफेंस मैकेनिज्म जो, वो मोस्टली है ना किसमें होता है, फीमेल्स के अंदर सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। तो ये इसे कहते हैं अपन कन्वर्जन। समझ में आ गया? चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन। Theory of cognitive developed was proposed by by ठीक है, जो कॉग्निटिव थ्योरी थ्योरी है वो किसने प्रपोज किया है? तो कॉग्निटिव जो थ्योरी है वो कहाँ है, किसने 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 प्रपोज किया है, वो किया है जीन पाइगेट ने, ठीक है, जीन पाइगेट ने, ठीक है। जो कॉग्निटिव थ्योरी थ्योरी है वो किसने प्रपोज किया है, जीन पाइगेट ने। अब मैं आपको देखो ट्रिक बताता हूं याद रखने की, इसको आप ऐसे याद रख लो, कॉप, ठीक है। अब क्या होता है, कई बार अपन क्या है एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं, ऐसे याद रख लो कॉप, को यानी कॉग्निटिव किसने बनाया इसको, पाइगेट ने, ठीक है। कॉग्निटिव थेरेपी को किसने बनाया, पाइगेट ने, जीन पाइगेट ने। समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। परसेप्शन इज, परसेप्शन क्या है? तो परसेप्शन क्या है, परसेप्शन किसे कहते हैं? तो यहां पर सही आंसर हुआ है सेंसेशन एंड इंटरप्रिटेशन। जो सेंसेशन होती है उसे इंटरप्रेट करना, उसे कहते हैं अपन परसेप्शन। जैसे मान लो यहां पर कोई सेंसेशन है, मान लो यहां पर बोर्ड पे कोई शब्द लिखा है, एबीसीडी लिखा है, इसको आपको इंटरप्रेट करना, इसको इसको कहते हैं अपन, क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं अपन परसेप्शन। समझ में आ गया? Next question, psychoanalytic theory of personality development was introduced by, ठीक है, साइको एनालिटिक थ्योरी किसके द्वारा दिया गया है? तो साइको एनालिटिक थ्योरी किसके द्वारा दिया गया है? यहां पर सही आंसर क्या होगा? बात करें अपन यहां पर साइको एनालिटिक थ्योरी, तो साइको एनालिटिक थ्योरी किसने दिया? तो इसको दिया सिगमंड एंड फ्रूड ने, ठीक है। जो साइको एनालिटिक थ्योरी है उसको सिगमंड एंड फ्रूड ने दिया है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Next question, which the best test develop to measure intelligence was decision by, ठीक है, यानी कि जो इंटेलिजेंसी को हम जो टेस्ट जो किसने डेवलप किया है इंटेलिजेंसी को मेजर करने का, वो किसने किया? यहां पर सही आंसर क्या होगा? बिनेट एंड सिमोन ने। जो बिनेट और सिमोन है उसने क्या किया, टेस्ट डेवलप किया किसको, इंटेलिजेंसी को, इंटेलिजेंसी को मेजर करने का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपन।
Which of following is the characteristic of personality? Personality के कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक हैं, ठीक है। Personality is a unique and specific, personality is a product of hereditary and environment, personality includes all of behaviour pattern and cognitive, ठीक है, कॉग्निटिव एंड ये है cognitive and affective domains, cognitive and affective domains. तो ये सब रखता है, जो पर्सनालिटी होती है सब चीजें होती है पर्सनालिटी के अंदर। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा अपना, डी वाला होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, who classified personality as extrovert and introvert, यानी कि दो प्रकार की जो पर्सनालिटी है ये किसने क्लासिफाई किया, ठीक है, एक्सट्रोवर्ट और इंट्रोवर्ट को किसने क्लासिफाई किया, तो इसको जो क्लासिफाई किया किसने किया, कार्ल जंग ने। समझ में आ गया। दो चीज के दो प्रकार की पर्सनालिटी होती है, एक तो होती है एक्सट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट और एक होती है इंट्रोवर्ट, ठीक है, इंट्रोवर्ट, समझ में आ गया, एक्सट्रोवर्ट और इंट्रोवर्ट। सपोज करो मान लो ये कोई व्यक्ति है, ठीक है, ये कोई व्यक्ति है और ये कोई व्यक्ति है, ये व्यक्ति है, ठीक है, इसके मैं ये यहाँ से ये कोई एक व्यक्ति है, ये और दो, दो प्रकार के व्यक्ति हैं, एक तो एक्सट्रोवर्ट है और एक इंट्रोवर्ट है। अब देखते हैं एक्सट्रोवर्ट इंट्रोवर्ट क्या होता है। जैसे मान लो मैं हूं, आप ना कहते हैं ना यार वो आदमी है ना अलग ही प्रकार का आदमी है, कहता क्या है और करता क्या है, समझ में आ गया। वैसे आदमियों को कहते हैं हम इंट्रोवर्ट। क्या कहते हैं उसे अपन, इंट्रोवर्ट। जैसे आपने देखा होगा ना यार आपके फ्रेंड भी होंगे ऐसे, यार उससे अपन बोलते हैं ये कहता क्या है करता क्या है, वो होते हैं इंट्रोवर्ट। और एक्सट्रोवर्ट जो भी है वो सब कह दो, जैसा कि मैं आप लोगों से जो भी होता है वो सब कह देता हूं, उसे कहते हैं अपन एक्सट्रोवर्ट। समझ में आ गया, उसे क्या कहते हैं अपन, एक्सट्रोवर्ट। तो ये किसने क्लासिफाई किया, कार्ल जंग ने। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Psychosocial theory of personality development was developed by, psycho जो साइकोसोशल जो थ्योरी है वो पर्सनालिटी की किसने डेवलप की, तो किसने की, इसको किसने की, इसको की है एच एरिक्सन ने। समझ में आ गया। इसको भी मैं याद रखने की ट्रिक बता देता हूं। देखो यहां पर क्या है, सो सो, याद रख लो, सो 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 सो, ये ट्रिक अभी एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है ऐसी सो सो। देखो यहाँ साइकोसोशल में क्या हो गया, साइकोसोशल, ठीक है, साइको, इसको थोड़ा सा मैं स्पेलिंग, साइको सोशल, ठीक है, साइको सोशल हो गया ना, तो सो सो, देखो यहां भी सो आ रहा है और इरिक्सन में, इरिक्सन में भी कह रहा है सो, तो सो सो, समझ में आ गया भाई, दो ही तो है ये, साइको एनालिटिकल साइकोसेक्सुअल जो है ना, तो साइको सोशल जो है वो किसने दिया, ये दिया आप किसने दिया, इरिक्सन ने। इरिक्सन ने दिया किसको, साइकोसोशल को इरिक्सन ने दिया। इसको याद रखने का ट्रिक मैंने आपको बता दिया, सो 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 भैया सो सो, ठीक है, समझ में आ गया। चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपन।
In which of the following personality assessment test a person is given a picture and asked him to make story about the picture. यानी कि किसी व्यक्ति को एक पिक्चर दे दिया आपने और उससे कहा भैया तू इसके ऊपर स्टोरी लिख, समझ में आ गया, इसे क्या कहते हैं। जैसे मान लो मैं आपको बता देता हूं, मैंने आपको क्या दे दिया, एक डायग्राम दे दिया, मैंने एक पिक्चर दे दी, मान लो ये दे दी, ये है ना, ये दे दी मैंने, ये आपको एक डायग्राम दे दिया, ये एक फोटो दे दिया मैंने, मान लो ये फोटो दे दिया, एक लड़की का मान लो फोटो दे दिया। तो आपके अंदर जो इमोशन होगी ना, जैसे मान लो आप यहाँ पर जो आपके अंदर जो एक इमोशन होगी, इसके प्रति जो इमोशन होगी, लड़की के प्रति जो इमोशन होगी ना, वो आप लिखोगे। ठीक है, समझ में आ गया। ये तो बहुत सुंदर है, ये बिल्कुल एकदम अच्छी लग रही है, बहुत ब्यूटीफुल है, मतलब आपके जो इमोशन है वो लिखोगे। किसी को लड़कियों से नफरत होगी तो वो क्या करेगा, लड़कियां बेकार होती है, इसकी तो मांग सही नहीं है, ये तो बिल्कुल, इसके तो लिप्स सही नहीं है, ये तो बिल्कुल बेकार है, वो ऐसे लिखेगा। समझ में आया, वो लिखेगा। तो ये जो मतलब इस टेक्निक को कहते हैं अपन प्रोजेक्टिव टेक्निक। क्या कहते हैं इसे अपन को, इसको कहते हैं अपन प्रोजेक्टिव टेक्निक। कहने का मतलब एक तरह से इस टेक्निक्स को कहते हैं अपन प्रोजेक्टिव टेक्निक। एक हमने प्रोजेक्ट दे दिया और आपके अंदर जो भी चीजें उसे आप लिखो, समझ में आया, ठीक है, नो प्रॉब्लम। चलो चलते हैं अपन नेक्स्ट देख लेते हैं अपन। The word personality is derived from the Greek word, ठीक है, पर्सनालिटी कौन से ग्रीक वर्ड से बना हुआ है, तो पर्सनालिटी किससे बना हुआ है, ये बना हुआ है मास्क। पर्सनो, पर्सोना, जो पर्सनालिटी में पर्सोना है ये किससे बना हुआ है, मास्क। मास्क आता ना पहले के जमाने में क्या है, जैसे थी आपने देखा होगा ना वो, वो इसमें क्या नाम, जो होली के टाइम पे भूत जैसा मास्क लगा लेते हैं, उस मास्क से बना हुआ है। समझ में आ गया, जो पर्सनालिटी वर्ड बना है, पर्सोना जो वर्ड है वो किससे बना है, मास्क से बना है, ठीक है। बात कर लेते हैं next, which of following is characteristic of learning, ठीक है, लर्निंग के कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक है, तो, तो लर्निंग का, learning is a process of modification of behaviour. देखो लर्निंग करने से मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर हो जाता है। जैसे आपने देखा होगा मेरा शुरू का जो पहले, पहले मैंने तीन साल पहले एक वीडियो डाला था, वो बिल्कुल धुंधला था, और आज के वीडियो में कितनी क्वालिटी है, तो देखो मॉडिफिकेशन हुआ कि नहीं हुआ, और मेरा बोलने के तरीके में भी मॉडिफिकेशन हुआ। लर्निंग इज पर्पजफुल गोल और direct, directed to process. Learning से क्या है, पर्पजफुल गोल, ये भी सही है, ठीक है। Learning is a self active process take place in the social setup of environment, ये भी सही है। लर्निंग क्या है, एक एक्टिव प्रोसेस है, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक्टिव प्रोसेस है। अगर मान लो मेरी इच्छा ही नहीं होती वीडियो बनाने की तो मैं क्यों वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, यानी कि एक तरह से एक्टिव प्रोसेस है। और तो यहाँ पर सही आंसर होगा होगा ऑल ऑफ, ठीक है, ऑल ऑफ डी, ठीक है, कहने का मतलब यहाँ पर ट्रायल एरर, ठीक है, trial error theory learning was given by, ठीक है, ट्रायल एरर थ्योरी किसके द्वारा दी गई, तो जो ट्रायल एरर थ्योरी है वो किसके द्वारा दी गई? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। ट्रायल एरर थ्योरी किसके द्वारा दी गई, ये यूपीपीएससी के एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ट्रायल एरर थ्योरी जो दी गई वो है थॉर्नडाइक के द्वारा, थॉर्नडाइक के द्वारा दी गई है ट्रायल एरर थ्योरी। ठीक है, ट्रायल एरर थ्योरी कैसे होती है, जैसे कि मतलब जैसे इसमें ट्रायल करते करते, जैसे मान लो एक बच्चे को आपने चम्मच दे दी है ना, तो वो मुंह में लेगा, मुंह में लेगा, लेकिन धीरे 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 वो क्या है, धीरे धीरे वो चम्मच से खाने लग जाएगा। मतलब ये एक तरह से ट्रायल एरर थ्योरी होती है। कहने का मतलब आप ट्रायल करोगे तो उसमें गलतियां भी होगी, तो ये थॉर्नडाइक ने दी है। ठीक है, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। According to Thorndike all of the following are law of learning except, यानी कि थॉर्नडाइक के अनुसार सारे लॉ लर्निंग के हैं, सीखने के हैं, एक को छोड़कर। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? देखो यहां पर सही आंसर होगा लॉ ऑफ मेमोरी, ये नहीं है थॉर्नडाइक के अनुसार। देखो रेडीनेस से भी, जैसे मान लो मैं रेडी हूं किसी चीज के लिए, तो ये भी लॉ है थॉर्नडाइक का। लॉ ऑफ एक्सरसाइज ये भी थॉर्नडाइक का लॉ है। लॉ ऑफ इफेक्ट ये भी लॉ है, लेकिन लॉ ऑफ मेमोरी लॉ नहीं है किसका, थॉर्नडाइक का। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहां पर क्वेश्चन में पूछा है if a child mental age equal to chronological age his IQ will be. ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में, यानी कि एक चाइल्ड है जिसकी मेंटल एज और क्रोनोलॉजिकल एज बराबर है तो उसकी आईक्यू कितनी होगी। तो क्या होगी उसकी आईक्यू, आईक्यू कितनी होगी? तो आई देखो मैं बताता हूं आपको, यहां पर उसकी आईक्यू होगी 100। देखो क्या होता है, एम ए एम ए बटा सी ए इंटू सौ। समझ में आ गया? जब दोनों बराबर होगी, मान लो ये भी एक है ये भी एक है, दोनों क्या हो, एक को एक बराबर किया तो मतलब कितना हो गया 100। समझ में आ गया? तो आंसर कितना रहेगा अपना यहाँ पर 100। समझ में आ गया? A child considered as mentally retarded, यानी कि किस बच्चे को आप मेंटली रिटार्डेड में गणित करोगे, यानी उसकी आईक्यू कितनी है तो उसको मेंटली रिटार्डेड में आप करोगे। समझ में आ गया? यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है बी वाला। अगर उसकी आईक्यू, जो आईक्यू है वो अगर 70 से कम है, यानी कि 70 से बिलो है, मान लो इसकी 70 से बिलो है, 70 से बिलो है आईक्यू, तो उसे कहेंगे अपन मेंटली रिटार्डेड। मैं आप चार्ट दिखा देता हूं, देखो 50 to 70 mild mental retarded, 30 to 50 ठीक है मॉडरेट मेंटल रिटार्डेड, ठीक है सीवियर मेंटल रिटार्डेड 20 से 35 के बीच में, और प्रोफाउंड 20 से बिलो। ये पूछा जाता है कई बार एग्जाम में कि प्रोफाउंड किसे कहते हैं, तो जो 20 से बिलो होती है उसे कहते हैं अपन प्रोफाउंड। समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। To compute IQ which formula used, ठीक है आईक्यू को कैलकुलेट करने के लिए कौन सा फॉर्मूला अपन उपयोग में लेते हैं, तो कौन सा फॉर्मूला यूज, यूज में लेते हैं अपन? यहां पर सही आंसर क्या होगा? यहां पर सही आंसर है वो है कौन सा होगा यहां पर?
मैंने अभी आपको बताया था ना, यहाँ पर है एम ए बटा सी ए इंटू सौ, ठीक है। आईक्यू का जो फॉर्मूला है वो है एम ए, ठीक है, यानी कि मेंटल एज बटा सी ए यानी क्रोनोलॉजिकल एज इंटू सौ। तो ये फॉर्मूला आईक्यू को कैलकुलेट करने का, समझ में आ गया। तो ये फॉर्मूला है आईक्यू को कैलकुलेट करने का। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, the Maslow need hierarchy model, which of the following need is to be kept above safety need, यानी कि सेफ्टी नीड से पहले कौन सी नीड होती है हायरार्की की। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा, यहां पर क्या होगा सही आंसर, सेफ्टी नीड से पहले पूछा है, सेफ्टी नीड से पहले, ठीक है, यानी कि सेफ्टी नीड से अबोव, तो कौन सी होगी यहां पर, देखो मैस्लो है need hierarchy model, which of the following need keep above safety need, तो यहां पर है कौन सा, यहां पर है बिलोंगिंगनेस एंड लविंग, ठीक है, ये होगी। देखो मैं इसका एक दो पीस, ठीक है, पीस ले, ठीक है, पीस लेस, समझ में आ गया, पीस लेस, ठीक है, या इसको ऐसे याद करो, इसको ऐसे, इसको एक ट्रिक मैं बताता हूँ, पीस ले इस, पीस ले इस, ऐसे याद रख लो, ठीक है, पी एस एल ले ई एस, ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया। फिजियोलॉजिकल नीड, सेफ्टी, लविंग और क्या है, आ, मतलब क्या है ये अपना, आ, इसको आप याद रखने का मैं ये इसको है ना, देखो इसका जो अपन मॉडल देखते हैं मैं आपको बता देता हूँ इसको, जो सबसे जो इसको जो यहाँ पे अपने मैं एक ट्रिक बनाया था, थोड़ा वो ट्रिक में अभी थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है, ट्रिक जो मैंने आपको बनाने के लिए मैंने आपको बताया था, चलो इसको छोड़ो ट्रिक को, मैंने एक ट्रिक बनाया था आपको याद रखने का, लेकिन वो ट्रिक में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है अभी, तो मैं आपको चलो छोड़ो इसको छोड़ देते हैं अपन, अब लिख लेते हैं अपन। देखो सबसे पहले जो नीचे जो नीचे नीड होती है, मैं आपको समझाता हूं ऐसे, सबसे पहले जो नीचे नीड होती है वो नीचे वाली नीड होती है फिजियोलॉजिकल नीड। क्या होती है? फिजियोलॉजिकल नीड, ठीक है, फिजियोलॉजिकल नीड होती है, ठीक है। इसके बाद में क्या होती है? सेफ्टी नीड होती है, ठीक है, सेफ्टी नीड होती है। फिर यहाँ पर यहाँ पर होती है बिलोंगिंग नीड होती है, ठीक है। फिर इसके बाद में एस्टीम जो नीड होती है, है ना, और फिर यहाँ पर होती है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, सेल्फ मतलब यहाँ पर होती है, इसके ऊपर होती है यहाँ पर होती है लव और बिलोंगिंगनेस, और यहाँ पर इसके बाद में स्टीम, और इसके बाद में होती है कौन सी होती है यहाँ पर सेल्फ, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, ठीक है, समझ में आ गया, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन टाइप में होती है। तो यहाँ पर अपन बात करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर अपना जो सही आंसर है वो है क्या होगा अपना यहाँ पर, यहाँ पे सही आंसर है वो है क्या है, बी वाला। मैं आपको चाहूँ तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, इसका जो मॉडल है वो दिखा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पर जो इसका मॉडल है मैं आपको दिखाता हूँ, देखो अभी यहाँ पर इसका जो मॉडल है वो दिखा देता हूँ मैं आपको, क्योंकि इसके मॉडल से अपन को क्लियर हो जाएगा, मैस्लो के मॉडल से, ठीक है, मैस्लो के मॉडल को मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, मैस्लो मैं मॉडल आपको दिखा रहा हूँ, ये भी आपको मैं देखो ये ये होती है, ये मैं आपको मैस्लो मॉडल दिखा रहा हूँ अभी, है ना। तो यहाँ पे मैं आपको मैस्लो मॉडल दिखाता हूँ, देखो ये ये मैस्लो मॉडल है, है ना, यहाँ पर अभी मैस्लो मॉडल में आपके सामने ये, ठीक है, थोड़ा क्या है कि आपको कंफ्यूजन ना रहे इसलिए अपन एकदम क्लियर कर देते हैं इसको, मैस्लो मॉडल को। देखो ये समझ में आ गया, ये देखो मैस्लो मॉडल है। तो यहाँ पर जो था वो देखो यहाँ पर, यहाँ पर अपन बात करें अपन तो ये देखो फिजियोलॉजिकल नीड हो गया, नीचे वाला फिजियोलॉजिकल नीड, फिर से जो बिलोंगिंग है ना, और इसके बाद सेफ्टी नीड हो गया, बिलोंगिंग लव्स हो गया, सेल्फ स्टीम हो गया, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन हो गया। देखो इसको अपन याद करने का, जैसे मैंने एक ट्रिक बताया था, वो ट्रिक में थोड़ा सा मैं उलझ रहा था, क्योंकि मैं ट्रिक क्या होता है, ट्रिक कई बार बनाते हैं तो वो थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, तो इसको अपन याद रख सकते हैं पी, इसको ऐसे याद रख सकते हैं पीस, पीस ले पीस लेस, समझ में आ गया। पी से क्या हो गया, पीस लेस का पी यानी फिजियोलॉजिकल नीड, ठीक है, और एस का मतलब पीस, ये एस का मतलब सेफ्टी, और एल का मतलब लविंग ऑफ बिलोंगिंगनेस, और ई का मतलब एस्टीम, ठीक है, और एस का मतलब क्या होता है, एस का मतलब होता है सोशल, मतलब सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, समझ में आ गया, पीसलेस, ठीक है। तो आप मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ, पीसलेस, ठीक है, ये अपने ट्रिक ट्रिक बनाई यहाँ पर, पीसलेस यहाँ पर हो गया, लव, लव हो गया यहाँ पर, इसके बाद में यानी कि पीस, पीसलेस, समझ में आ गया, पीसलेस इसे कहते हैं। पी का मतलब आपको लिख लेना पी, एस का मतलब एस, ठीक है, एल इसका मतलब एल, ठीक है, और ले ई आ रहा है ना तो ई का मतलब ये, ठीक है, ले आ रहा है ना ये, और एस का मतलब वापस एस, समझ में आ गया, ए से आपको लिखना है। तो पीसलेस एक, एक तरह से पीस, पीसलेस, लेइस, पीस लेइस, या ऐसे याद रख लो पीस लेइस, ठीक है, पीस लेइस, क्योंकि कई बार अपन क्या है कंफ्यूजन हो जाता है इसमें, है ना, समझ में आ गया। चलो चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। When Pavlov did his experiment with dog the sound bell was the, ठीक है, यानी कि जो पावलो ने जो एक एक्सपेरिमेंटल जो किया है वो साउंड बेल वो बजाता है, तो वो किस क्या है, मतलब क्या है, मतलब वो कंडीशनल रेस्पॉन्स है या अनकंडीशनल रेस्पॉन्स है या फिर कंडीशनल स्टिमुलाई है या अनकंडीशनल स्टिमुलाई है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर है वो है अपना है कंडीशनल रेस्पॉन्स। समझ में आ गया, यहाँ पर वो है कंडीशनल रेस्पॉन्स। देखो जैसे मान लो ये डॉग है, पहले तो क्या डॉग को खाना दिया उसके लार आ गई, फिर उसके साथ फिर, फिर यहाँ क्या है डॉग और खाना के साथ में बेल बजाया फिर लार आ गई, फिर डॉग को बुलाया फिर बेल बजाते, फिर खाना नहीं दिया बेल दिया बेल बजाया तो उसके लार आ गई। तो ये कहने का मतलब ये होता है कंडीशनल रेस्पॉन्स, यानी कि उसकी कंडीशन ऐसी कर दी गई है तो उसका जो रेस्पॉन्स आने लगा उसे कहते हैं अपन कंडीशनल रेस्पॉन्स। तो समझ में आ गया आप लोगों को, समझ में आ गया ना ये, ये आपको डाउट क्लियर हो गया ना आपको, ये जो मैंने ट्रिक बताई है ये आपको क्लियर हो गया ना, समझ में आ गया, समझ में आ गया ना ये ट्रिक, इसको याद रख लेना। पीसलेस यानी कि पी नीचे से स्टार्ट होता है, पी ठीक है, पीस से और ले और ई और एस, ये क्या होता है अभी जब भी एग्जाम होता है ना ऐसी ट्रिक्स एग्जाम के टाइम पे काम आती है, पीसलेस, समझ में आ गया। चलो तो thank you दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी एक बार जरूर बता दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।